हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग बढ़िया मैं भी ठीक हूँ और बहुत दिनों बाद वीडियो आ रहा है ना वही वो लाइब शो जो हुआ था लाइब स्ट्रीमिंग है ना इंग्लिश में यही तो बोलते हैं आप लोग लाइब स्ट्रीमिंग चलिए चलिए तो उसके ना करते हैं कि वीडियो डाले वीडियो डाले आप सदिय में स्टार्ट हो गई है तो मैंने काई वीडियो डाले चोटी-चोटी बाते हैं उसमें बहुत important होती है कई बार क्या होता है कि आप लोग बहुत आगे तक की पढ़ाई कर लेते हैं बट बेसिक सगर क्लियर नहीं ह तो बहुत इश्वा आते हम उसमें और फिर क्या होने लगता है कि लगता है कि तो सब फेल हो रहा है सारा मामला, तो मैंने का कि कुछ नई चीजें रिवाइस करा दूंग्या तो हो सकता है मैंने पहले बाते बताई हो आपको, लेकिन कुछ नए एंगल से बताने जा रहा हूं कि इस समय आप लोग कर रहे होंगे नौंबर का महीनाथ से शुरू हो गया है है ना तो बीच में थोड़ा सा थोड़ा तबियत का इशू रहा है मेरा थोड़ी एलर्जी एलर्जी की प्राब्लम रहती है मुझका तो बच्पन सही है आप लोग के अपने हाल चाल दे दिया कीजिए अच्छा लगता है कुछ इदर फ्रेंड्स में बताओं कि कंसल्टेंसी काफी अच्छे से चल लई थी और अब भी चल लेए बढ़िया से तो उसमें कुछ यंग्स्टर लेडीज कर रही हैं तो उनके इस्पेशली थो फरीदाबाद से ग्रिशा जी हैं दिली से अंशु महाजिन जी हैं और कुलकाता से आकांच्छा विंपी चावला जी हैं यह लोग बढ़िया से कर रही हैं बहुत अच्छा लगता है मुझको लेडीज जब करती हैं एक ऐसे एरिया में जहां पे हमेशा मैं का दबदबा र विमिन द्वारा तो वो लोग करती हैं और बहुत अच्छे से कर रही हैं तो मुझको बहुत अच्छा लगता है और उसमें ग्रिशा जी तो ऑर्गैनिक भी कर रही साथ में और बाकी लोग को इंडूर कर रहा है कोई इस तरीके से तो मैं ज्यादा ज्यादा लेडी से कहना चाहूंगा कि इस एडिया में आए और यो पूर्षों का जो वह बोलते ना हम ही करेंगे हमी करते हजारों सालों से पूरुष करते आ हैं यह सब कुछ नहीं ही खडाइये उनको पूरुष किनारे करिये आप लोग आ गए बढ़िये सब्जय के आ तो आपको बिल्कुल बढ़िए है ना चलिए में टॉपिक पर आते हैं तो भाईया कोई नहराज आराज ना हो ना पुरुष जी लोग थोड़ा सा ये अच्छा लगता है ना कि कोई बढ़ रहा है उस एरिया में है ना पढ़े लिखे लोग आ रहे हैं सबसे बड़ी बात य जो मेरी कंसल्टेंसी सर्विसेज है मैं पहले पूछता हूं कि बढ़िया एजुकेशन क्या रही है आपकी तो कहते हैं कि साहब आठ में तक पड़े हैं अब आठ में तक पड़े हो तो मैं भी बोल देता हूं साथ में कि बढ़िया पांच लीटर दूद हमको देना है आप को आपके भगवनें भगवनें समझते ना पतीला भी बोलते हैं उसको अंग्रेजीम क्या बोलते हैं मुझको नहीं मालूम हिंदी मीडियम का पड़ा हूँ तो अब आपका वो धाई लीटर का लिए खड़े हो या दो लीटर का खड़े लिए तो क्या होगा फैल जाएगा डबल सेवन 6916 है ना तो मैसे ज़्यादा करिएगा काल थोड़ी कम करा करिए बहुत जरूरी हो तब ही करिए बिजी रहता हूं बहुत ज़्यादा चलिए शुरू करते हैं कहें कि काफी बाते कर ली फालती है ना बहुत दिन बाद मिले तो फिर बात करने की इच्छा कर दे सीडलिंग सबसे रहे लोगो इसी मफस्ते फ्रूटिंग की बात करेंगे और सीडलिंग ठीक से होती नहीं है बहुत इंपोर्टन बात बताने जा रहा हूं कोको पीट में जब भी सीडलिंग करें कीचर ना बना दे कोको पीट को भी सूखा सुखा रखें कितना सूखा रखना पंजीरी देखी देखी तो होगी जो लोग कृस्ध्य की पूजा बगेडरhा करते हैं या बहुत सारे त्रफ़ार होते हैं हिंदू πουnar divin है तो जिन्हों नहीं देखिये तो समझ लें मतलब कि इतना गीला हो कि हाथ मेहर करें तो हलका सा पानी दि कोगोपीट का समझ में आया बहुत गीला नहीं होना ची definite बहुत गीला नहीं देखिए पोह समझ लीजे उस तरीके से सुखा सुखा बुर बुरा अम अंदब ठीक है समझ गया हूंगे मेरी वात क्या कहना जा रहा हूं उस तरीके के कोको पीट में अगर आप सीविलिन करते हैं तो बहुत बढ़ी हासे रहती है ठीक है गीला कर देंगे फंगल इंफेक्शन आ जाएगा आपके सीट खराब हो जाएंगे आप खुब ट्रीटमेंट कर लीजे सब कुछ है वो भी जो फंगस है वो भी नेचर की बना रहे तो सुखना भी नहीं चीए कोको पीट का कलर आपको डार्क चॉकॲेट जैसा देखना चाहिए काला नहीं दिखना चीह इह काला मतलब बहुत गीला हो गया बिल्कुल भूरा दिखने लगए तो समझ लीजे कि सूख गया है अगर डाक चॉकलेट जैसा दीखे ठीक है क सब जानते हैं नहीं जानते हो तो अपने घर के बच्चों को देखवा लीजेगा कि देखो भईया डाक चॉकलेट जैसा दिख रहा है तो बस समझ लीजे कि ठीक है अधर्वाइश हां से टश करके देख लीजे समझ में आ जागे कि बहुत गीला है वो नहीं करना है है ना जब तक सीड जरमिनेट ना हो जाए तब तक उसको शेड में रखना है कोई अंधेरे कमरे की बात नहीं वो कैसे जर्मनेट करने तो फी कंसल्टेंसी सर्विसेज ले लीजे ठीक है क्योंकि उन चीजों को जर्रलाइज नहीं किया जा सकता है इंडिविजुल की रिक्वार्मेंट होती है तो उसमें फिर मैं सब कुछ बता दूंगा लेकिन यह भी जो बता रहा हूं यह काफी अब उस तरीके से कर सकते हैं तो लाइटिंग अब भी हो गया मतलब आपको डार्क में रखना है जैसे ही सीड जर्मनेट हो जाए जैसे ही आपको दिखने लगे कुछ को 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 पीट को फार के बाहर निकला है कुछ भी चीज़ समझ दीजे सीड जर्मनेट हो गया बस उसको स सर्दियों में क्या करिए सर्दियों में सीधे रख दीजे सनलाइट कोई शेड वह नेट शेड पाली हाउस उसकी जड़ोती नहीं होती सर्दियों में इस्पेशली नौर्थ इंडिया में और अगर मान लिजे आप ऐसी जगह पे लेकिन इतना तो टेमपरीचर देखिए हर अजिके पूरे अक्रोस इंडिया रहता है पूरी इंडिया में रहता है कि आप उसको बाहर रख सकते हैं सुबह कि दूप तो कम से कम देखिए सकते हैं तो उनको फिर आपको दूप देनी है चार से छे घंटे की इतनी धूप जरूर दीजिए अधरवास क्या हो का अड़ियां कमजोर हो रही हो उसकी इस टेम पतली हो जाती लंबे होने के बाद वह ऐसे गिर जाएंगे तो उनको आपको बढ़ने देना है लेकिन थोड़ा तंद्रुस्त बना के इसे नहीं कि बढ़ते रहो बेटा वो नहीं करना है तो इसलिए प्रावपर सनलाइट देंगे सनलाइट देने से क्या होता फोटो सेंथिस होता है कार्बोहाइड्रेट्स बनते हैं उसके अंदर और भी चीजें फार्मेशन होता है तो वो उसको इस्टेंथन करते हैं मजबूती प्रदान करते हैं है ना तो इस तरीके से आपको उसको बनाना है चलिए उसा टॉपिक मैंने क्या लिक रखा है प्येज का रोल और टीडियस उसी में रखिए ना थोड़ा दायमाय होता है कोई फरक नहीं पड़ता है कि साड़े छे के बजाए साथ हो रहा है तो यह नहीं है कि अहां मर जाएंगे कुछ नहीं होता है जानते प्लांट भी ती तेज फ्लक्च्वेट कराता रहता उसकी प्येज को तो वो आपको थोड जादा खास फरक थोड़ी पड़ता है कि वह आराम से चला करती कोई दिक्कत की बात नहीं है है तो पीच मेंटेन रखेंगे पीच नहीं मेंटेन रखेंगे तु जानते क्या होगा न्यूट्रेंट लॉक हो जाते हैं लॉक का मतलब आपके उसी के अंदर पड़े रहेंगे NFT के पानी में न्यूट्रेंट सालूशन में पड़े रहेंगे प्लांट उसको खाएगा ही नहीं क्योंकि एक आपस में दोनों के प्लांट जो रूट्स होती है और जो न्यूट्रेंट सालूशन होता है प्लांट के लिए कंडिशिव कंडिशन होती जब पीच उसकी उस रे सरल शब्दों में बता दे इसको नाले के ऊपर बैठके खाना नहीं खाये जाता है अच्छा होगा तभी तो आप खाना खाते हैं कि कहीं पे बड़ी खराब सी कूड़ा पड़ा हुआ है स्मेल आरे खाना खा लेते नहीं खाते न वह एंबियंस है ऐसी प्लांट के साथ होता ह है कि प्लांट में है जब प्यच मेंन्टेन होगी साइंस में नहीं आ रहा हूं प्यक्त में अलग अलग नियूत्रेंट जो Д by आली मेंटेत है केल्श्य हो गया हौगा पासफूरस हो गया आ इरन हो गया यह तभी अप्तेक करता है प्लांट्स जब वह वह प्यक्त उस कि टीडियस की बात टीडियस मेंटेन करना बहुत ज़रूरी प्लांट जब कम एच का है तो कम टीडियस का प्लांट रहता है क्यों क्योंकि उसके अंदर वो मैंने बताय था आस्मोसिस सिस्टम चलता है तो आस्मोसिस सिस्टम के कांट न्यूटेंट अप्टेक किये जाते हैं तो पीएच जिस तरफ टीडियस जिस तरफ कम होती है तो उस तरफ से जो solution का flow है, वो higher TDS की तरफ जाने लगता है, तब तक जाता है, जब तक दोनों तरफ TDS, balance नहीं हो जाती है, बिल्कुल बराबर नहीं हो जाती, तब तक जाता रहता है, सिंपल सी, मतलब क्या कहना चाहिए, यह fundamental चीज है, बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसलिए TDS मेंटेन करनी जरूरी है, तो आप लोग चाहिए, तो मैं वो TDS वाला चार्ट आपको दे दूँगा, तो उससे आप लोग आराम से पता कर सकते हैं, किसी प्ल कि क्या रहे हैं लोनी चाहिए, वो, अब यहां पर बात आती है, तीसी चीज की क्या, बेसिक सॉल्ट और एंपिके, न्यूटेन्स अलुशन बहुत तरीके से बनाए जाते हैं, न्यूटेन्स प्लांड के, आप एंपिके से बना सकते हैं, मैंने जैसे बता रहा है, कि बेसि सॉल्ट से बना सकते हैं, जो लोग भी कॉमर्शल जाना चाहते हैं, वो बेसिक सॉल्ट से बना सकते हैं, जो भी कंसल्टेन्स अलुशन देता हूं, तो इंडिविज्वल उसमें, आप लोग को बताता हूं कि लिफी स्टेज पे, फ्लारिंग स्टेज पे, फ्रूटिंग स् costing NPK से बनाने में जो आपकी cost आती ही वो ज्यादा आती है ठीक है if you are going for commercial hydroponics then you have to reduce the cost of your nutrient तो आपको अपनी cost कम करनी पड़ेगी अगर आप commercially जाना चाहेंगे तो basic salt से सिख लीजे और उसे बनाईए तो आपका जो produce है उसकी cost कम हो जाएगी तो आप अच्छे से उसको अपने दामों में मनबरजी दामों बेस सकते हैं और आपका margins भी बहुत अच्छे से रहते हैं तो जितना भी foreign countries में वो लोग क्या करते बेसिक salt से बनाते हैं तो मैं भी लोग को basic salt से बताता हूं कि आप basic salt से बना सकते हैं उसमें क्या होता है कि crop wise आप जो changes करना चाहते हैं आप वो भी change कर सकते हैं असानी से तो यह उसके फायदे रहते हैं तो आप समझ के होंगे मेरी बात तो वीडियो बेंड करना चाहूंगा और कैसा लगा जबू बताईएगा कमेंट सेक्शन में और अपने हालचाल देते रहा करिये मेरे तो ठीक हैं आप लोग तो और भी ठीक होंगे चलिए अब तो हाइड्रोपारिक चल नहीं होगी तो ठीक क्या फिर वीडियो एंड करता हूं फ्रेंट्स ओके थैंक यू